अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।
हेलो दोस्तों तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस प्लांट की रिपोर्टिंग बताऊंगा। इसका नाम keli plant या कैना लिली है। इसे keli plant भी बोला जाता है बहुत जगह, और बहुत जगह कैना लिली भी बोला जाता है। ये मैं नर्सरी से परचेस करके लाया था, तो मैं आज इसकी रिपोर्टिंग बताऊंगा आपको। अगर आप इसकी केयर के बारे में भी जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट में बता दीजिए, मैं आपको इसकी केयर के बारे में भी बता दूंगा। तो चलिए अब हम इसकी रिपोर्टिंग के बारे में जानते हैं। इसके फ्लावर तो आपने देखे ही होंगे। इसके फ्लावर इन बीच में से एक स्टिक निकलती है, उस पर इसके फ्लावर खूबसूरत खूबसूरत फ्लावर खिलते हैं। लेकिन अभी मेरे इसके फ्लावर का कलर मुझे नहीं पता है, क्योंकि इसे मैं बिना फ्लावर के ही लेकर आया हूँ। ये इसी तरीके से लाया था मैं, इसके अंदर अभी कोई फूल नहीं मिला है मुझे, अभी मैंने इसे परचेज़ किया है। तो ये देखिए, ये मैंने एक चौदह इंच का गमला लिया है, क्योंकि ये कैना लिली है और इसे फैलने के लिए जगह चाहिए होती है। ये नीचे से छोटे छोटे पप्स निकालती रहती है, इसलिए जितना बड़ा हो सके आप गमला लें, या आप कोई बाल्टी भी ले सकते हैं। तो ये मैंने चौदह इंच का गमला ले लिया है। आप इससे ही बड़ा कोई सा भी, जितना बड़ा गमला होगा इसके लिए उतना ही अच्छा रहेगा, उतना ही अच्छा और बड़ा और घना आपका प्लांट हो जाएगा। तो ये देखिए, इसके अंदर मैंने ड्रेनेज होल कर लिए हैं, जैसे दो बड़े बड़े होल कर लिए हैं। और इसके अंदर मैं ये टुकड़े डाल रहा हूँ टूटे हुए गमले के। आप इसकी जगह ईंट के टुकड़े या फिर बजरी या फिर जो भी आपके पास हो, गिनटे, कुछ भी आप डाल लें इसके अंदर, जिससे कि हमारा होल कवर हो जाए। या आप इसकी जगह कपड़ा भी लगा सकते हैं, लेकिन कपड़ा गल जाता है, इसलिए ये ठीक रहेगा। तो ये देखिए, और नारियल का बारूदा भी डाल सकते हैं, नारियल का जो ऊपर का छिलका होता है वो भी रख सकते हैं इसके अंदर, वो बेस्ट रहेगा। और ये देखिए, ये मैंने सॉइल ली है। सॉइल में मैंने एक परसेंट कंपोस्ट और एक परसेंट गार्डन सॉइल और एक परसेंट रिवर सैंड। इसके लिए सैंडी सॉइल चाहिए होती है हमें। सैंडी सॉइल हमें हर प्लांट के लिए चाहिए होती है। हर प्लांट बिल्कुल वेल ड्रेन सॉइल को मांगता है। बहुत कम ही प्लांट ऐसे होते हैं जिनको चिकनी मिट्टी पसंद होती है। वैसे तो मैं कहूँगा कि वो तो कुछ ही होते हैं, नहीं तो बाकी जितने भी आपके हैं वो सारे प्लांट इसके ही हैं। ड्रेन, जिसके अंदर से वाटर ड्रेन हो जाए, ड्रेन आउट हो जाए अच्छे से, सैंडी सॉइल जिसके अंदर सैंड की मात्रा अधिक हो, और इसके अंदर ये अपनी रूट्स भी अच्छे से फैला पाते हैं। तो ये देखिए, मैंने जो मिट्टी ली है ये मेरी पुराने गमले की है, मैंने उसी के अंदर खाद मिला दिया है। पुराने गमले की मैंने मिट्टी दो तीन दिन सुखा ली है और उसके बाद मैंने इसे यूज़ किया है।
तो इसके अंदर ही मैंने खाद और सैंड की मात्रा थोड़ी बढ़ा दी है। तो ये देखिए, हम इसके अंदर एक लेयर इसकी बिछा लेंगे। अगर आप सॉइल की एक लेयर नहीं बिछाना चाहते तो आप बजरी या बजर फुट जिसे कहते हैं, उसके भी आप एक लेयर बिछा लीजिए, क्योंकि मुझे अभी इसके अंदर कुछ और भी डालना है, इसलिए एक लेयर बिछाऊंगा पहले मैं, उसके बाद मैं और चीज़ें डालूंगा। आप चाहें तो ऐसे ही सिंपल भी इसे भर सकते हैं, लेकिन जो मैं चीज़ डालने वाला हूँ, ये देखिए, ये मैंने इसके अंदर सूखे हुए पत्ते डाले हैं। अगर आप सूखे हुए पत्ते डालते हैं तो इसके अंदर और अच्छा खाद हमारा ऐड हो जाता है, क्योंकि ये सालों साल चलते ही रहता है हमारे गमले में, क्योंकि ये डीकम्पोस्ट होता रहता है और उसी के अंदर ही हमारे प्लांट को अच्छे अच्छे न्यूट्रिएंट्स देता रहता है। तो अब ये हमने डाल लिए हैं पत्ते। अब हम मैं सारे पत्ते जो हैं वो इकट्ठे करके रख लेता हूँ एक तरफ, जैसे ही गिरते हैं, सफाई नहीं होती है मेरे गार्डन की, मैं एक तरफ सारे ही इकट्ठे करके रख लेता हूँ, एक बाल्टी में या फिर कट्टे में, आप किसी चीज़ में भर लीजिए। तो जब टाइम मिलता है मुझे, जब कोई काम करना होता है, मैं उसमें से निकालता हूँ और बस अपना पॉट को भर लेता हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने इतनी सॉइल भर ली है और फिर इसके अंदर प्लांट रख के देखेंगे हमारा प्लांट इसके अंदर ठीक से आएगा या नहीं, ऊंचा नीचा तो नहीं। तो मेरा प्लांट ठीक है। और ये देखिए, ये मैं आज आपको एक तरीका सिखाऊंगा जिसकी वजह से आप इस ग्रो बैग को या पॉली बैग को आप वेस्ट नहीं करें, क्योंकि इसे वेस्ट करने से तो इतना अच्छा नहीं होता है जितना कि इसे हम साफ़ सुथरा निकाल लेंगे, उससे अच्छा होगा। क्योंकि ये इससे जैसे हम निकालेंगे उसके बाद हम इसके अंदर कटिंग लगा सकते हैं, सीडलिंग कर सकते कर सकते हैं। और जो हमारे कटिंग के प्लांट तैयार हो चुके हैं, हमारे पास कोई पॉट खाली नहीं है, वो लगा सकते हैं। मैंने ज़्यादातर ऐसे ही लगाता हूँ, सारे ग्रो बैग को मैं निकाल के रख लेता हूँ ठीक से। देखिए, ये मैंने इस तरीके से निकाल लिया है और अब हम इसे एक साइड को रखते हैं और पहले हम इस प्लांट को लगाना सीख लेते हैं। तो चलिए इस प्लांट को लगाते हैं। तो ये हमने फिर से वही गमला लिया है और अब हम इसके अंदर ये प्लांट जो है अपना ये सेंटर में रख देंगे। देखिए, अगर आप ये सॉइल हटाना चाहें तो आप हटा सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ की जो सॉइल है वो ठीक है, इसीलिए मैं इसे नहीं हटा रहा हूँ। क्योंकि कई सारे प्लांट की जो मिट्टी होती है नर्सरी से लाते हैं तो वह लाल मिट्टी में आते हैं और वो लाल मिट्टी में इसलिए आते हैं क्योंकि वो दूर दूर तक सफ़र करते हैं, वो कहीं बाहर से आए हुए होते हैं। लेकिन ये जो है ये नर्सरी में ही तैयार किया गया प्लांट है, इसीलिए इसके अंदर लाल मिट्टी का यूज़ नहीं है। लाल मिट्टी को हमें हटाना पड़ता है, लेकिन इसे हम नहीं हटाएंगे क्योंकि इसके अंदर खाद की मात्रा भी अच्छी खासी डली हुई है और इससे प्लांट अपना हेल्दी भी रहेगा। और इसके नीचे एक अदरक सी या वो हल्दी सी एक वो होती है, बल्ब होता है, उससे ये ग्रो किया जाता है। मैंने अभी आपको दिखलाया है। तो बस अब हम इसे इस तरीके से सेंटर में रख देंगे और इसके साइड से हम सोइल को फिल कर देंगे। तो चलिए अब हम इसके साइड्स में सोइल को फिल कर देते हैं। और इसके अंदर जो प्लास्टिक पॉट में जो लगाते हैं प्लांट, उनका तरीका मैं आपको, अगर आप कहेंगे तो मैं आपको सिखा दूँगा। क्योंकि जो धूप में रहने वाले प्लांट होते हैं, जैसे गुलाब हो गया या कोई और से प्लांट जो तेज़ धूप में चलने वाले होते हैं, जिन्हें सनलाइट पसंद होती है, ऐसे प्लांट के लिए हमें जो पॉट चाहिए होता है वो ऐसा पॉट चाहिए होता है जिसके अंदर वाटर भी ना रुके और वो गर्म ना हो। लेकिन प्लास्टिक पॉट हमारा बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, इसलिए हम इसके भी कुछ तरीके आपको बताएंगे। जब हम सन लविंग plant lagaye तो उसके बारे में हम आपको बता देंगे। और वो प्लांट, वो जो हम उसके अंदर जो प्लांट लगाएंगे वो भी हेल्थी रहेगा हमारा, उसकी रूट्स भी ठंडी ठंडी रहेंगी और उसके अंदर कोई गर्मी भी नहीं रहेगी, इसकी रूट जलेंगी भी नहीं। हम आपको ये तरीका बता देंगे। आप मुझे कमेंट में बता दीजिए, बता दीजिए, मैं आपको बता दूंगा। लेकिन ये जो है ये सन, फुल सन लविंग plant नहीं है, ये सन में नहीं चलता है, फुल सन में ये शेडेड एरिया में चल जाता है। और अगर आप फुल सन में रखें तो ये इसे मिट्टी के पॉट में रखें। वैसे तो फुल सन में ये थोड़ी सी इसकी लीव्स झुलस सी जाती हैं, थोड़े ब्लैक ब्लैक स्पॉट से पड़ जाते हैं। और अगर आप इसे शेडेड एरिया में रखेंगे, वैसे भी अब गर्मी चल रही है, गर्मियों में तो जो फुल सन वाले प्लांट हैं उन्हें भी शेडेड एरिया दिया है, इसीलिए इसे तो वैसे भी दे दें। तो आप इसे खिड़की के पास रख लीजिए जहाँ पर सन आ रही हो, सनलाइट आ रही हो एक से दो घंटे की। और इसके अंदर जब फूल खिलेंगे तो ये बहुत खूबसूरत लगेगा। लेकिन जाड़ों में इसे बाहर निकाल के रख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसके अंदर पहली वाटरिंग कर देते हैं। पहली वाटरिंग मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ कि पहली वाटरिंग इतनी करें कि नीचे से वाटर ड्रेन आउट हो जाए, पूरी सोइल अच्छी तरीके से सोख हो, गीली हो जानी चाहिए वाटर से, और इसकी रूट्स भी अच्छी तरीके से गीली हो जानी चाहिए ताकि ये हमारा प्लांट जो है सोक्ड में नहीं पहुँचे। तो ये देखिए, ये हमारा खूबसूरत प्लांट, और ये अच्छे से अब हम इसकी अपडेट आपको टाइम टू टाइम देते रहेंगे। और जब हम इसके खाद के बारे में या केयर के बारे में अगर आपको वीडियो चाहिए तो मैं आपको उसकी वीडियो अलग से डालूँगा। और उसकी वीडियो में आपको खाद पानी कैसे देना है और कैसी जगह रखना है इसे, और सारी डिटेल में आपके साथ वीडियो शेयर करूँगा।
तो बस आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और ये देखिए, ये मेरे वही वाला पॉली बैग है जो मैंने उसमें से निकाला है, ग्रो बैग। और अब मैं इसे आपको सीधा करके दिखला देता हूँ। हम्म, ये कितना अच्छा एक ऑप्शन रहता है हमारे पास कटिंग लगाने का, या फिर सीड लिंक लगाने का, या फिर कटिंग हमारी छोटे छोटे पॉट्स में लगी होती हैं, उनके लिए ये बेस्ट ऑप्शन रहता है। तो देखिए, ये काफ़ी बड़ा हमारा ग्रो बैग मिल चुका है हमें, और मैं सारे ही ग्रो बैग इसी तरीके से रख लेता हूँ। मैंने आपके साथ गुले दाऊदी की कटिंग शेयर कर रखी है, और उसके अंदर भी मैंने गुले दाऊदी की कटिंग को जो लगाया है वो भी इसी ग्रो बैग में लगाया है। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट और अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।